नागपुर के राजभवन इलाके से चंदन की लकड़ियां चोरी कर काटोल में बेच रहे आरोपियों का पुलिस ने पर्दाफाश किया है। इस मामले में पुलिस ने आरोपी के कब्जे से अपराध के प्रयुक्त सामग्री और कुल एक लाख पंद्रह हजार रुपए मूल्य की चंदन की लकड़ियां जब्त कर ली है।
नागपुर शहर के विभिन्न थानों से चंदन चोरी की घटनाएं जारी है। वहीं क्राइम डिस्क्लोजर स्क्वाड नंबर दो के माध्यम से समांतरण जांच की जा रही है। क्राइम डिस्क्लोजर स्क्वाड नंबर दो में कार्यरत अधिकारियों और नौकरशाहों को अंडरकवर से जानकारी मिली कि गांव गोनी तालुका काटोल में एक आरोपी चंदन की लकड़ी बेच रहा है। प्राप्त जानकारी के आधार पर छापेमारी के दौरान आरोपी के कब्जे से चोरी की चंदन की कोर बरामद हुई। शमीम पठान करीब 40 किलो चंदन की लकड़ी बेच रहा था। उससे पूछताछ के जाने पर उसने बताया कि उसके चार आरोपी इसमें शामिल हैं। तलाशी के दौरान इन सभी से विस्तार से पूछताछ की गई। आरोपियों द्वारा नागपुर शहर के विभिन्न थानों में चंदन के पेड़ चोरी के कुल छह मामले दर्ज किए गए हैं। आरोपी के कब्जे से अपराध में प्रयुक्त सामग्री एक लाख पंद्रह हजार रुपए मूल्य की चंदन की लकड़ी बरामद की गई है और पुलिस आगे की जांच में जुट गई है।
नागपूर शहरामध्ये अ, विविध ठिकाणी माहे मे दोन हजार बावीस तसेच जून दोन हजार बावीस ह्या दरम्यान एकूण सहा चंदन चंदना झाडांच्या चोरीचे गुन्हे दाखल होते. त्यामध्ये अंबाझरी गार्डन, अ, एक मुख्यमंत्री सचिवालयाचा परिसर, काही अ, खाजगी ठिकाण, त्यानंतर अ, राजभवन, मॉईल ह्या कंपनीचा परिसर, प्रोव्हिडन्स स्कूल अशा विविध ठिकाणी चंदनाची झाडं चोरी गेलेले होते. ह्या चा- चोरीचा तर आम्ही समा समांतर तपास केला. त्या दरम्यान आम्हाला काही आरोपींचा लिंक मिळाली. त्या लिंकवरून आम्ही काटोलजवळील एक डोंगरगाव आहे, डोंगरगाव नांदणी ह्या ठिकाणी पहाटेला रेड करून आम्ही एकूण अ, पाच लोकांना ताब्यात घेतले. त्यामध्ये दोन मायनर होत, अ, म्हणजे विधी संघर्षित बालक आहेत आणि तीन मेजर आरोपी आहेत. ह्या आरोपींना आम्ही ताब्यात घेऊन त्यांच्याकडून अ, काही मुद्देमाल पण जप्त केलेला आहे. त्यापैकी आरोपींनी काही मुद्देमाल कन्नौज येथील एका व्यापाऱ्याला विकलेला आहे, त्याचं नावसुद्धा समोर आलेलं आहे आणि त्याला पण आम्हाला सदर गुन्ह्यात अटक करायची आहे. यामध्ये अ, एकूण अ, शुभम कानकोजी म्हणून एक आरोपी आहे आणि आदर्श राजपूत याच्यासोबत अजून दोन मायनर मुलं होते. हे रात्रीच्या वेळेस चोरी करायचे. त्यापैकी दोन आरोपी दिवसा सदरचे झाडांची रेकी करायचे, झाड कुठं आहे त्या ठिकाणी मोबाईलचं लोको लोकेशन पाठवायचे आणि त्या लोकेशनवर परत हे रात्री येऊन मग त्या ठिकाणी चोरी करायचे. चोरलेल्या मालापैकी हे लोकल यांचं जयसिंग सेंग्या म्हणून एक व्यापारी आहे, त्याला हा सदरचा माल इथं विकायचे आणि याच्यामार्फत त्यांना समोर हे कन्नौजला हा स- बा-, बाकीचा माल विकायचे.
VKB News के लिए कैमरा पर्सन रोशन बोकड़े के साथ वैदेही चौहान की रिपोर्ट।